तो दोस्तों ये है Truke BTG Alpha truly wireless earbud और इस ईयरबड में काफ़ी सारे यूज़र को वन साइड नॉट वर्किंग का प्रॉब्लम आ रहा है। जैसे कि उनका एक साइड वर्क करता है और एक साइड वर्क नहीं करता, या एक साइड कनेक्ट होता है दूसरा साइड कनेक्ट नहीं होता है, एक साइड में साउंड आता है और एक साइड में साउंड नहीं आता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सबको इसी का प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपल सबसे पहले तो आपको अपने ईयरबड और इसके चार्जिंग केस को कम से कम ट्वेंटी परसेंट तक चार्ज कर लेना होगा। उसके बाद आपको करना क्या है, सिंपल अपने दोनों ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में से बाहर निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैं दोनों ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में से बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकालने के बाद अब आपको करना क्या, सिंपल अपने दोनों ईयरबड्स को इस टाइप से अपने हाथों में रख लेना है और यहाँ पे दोनों ईयरबड्स में आप सबको इस टाइप जगह पे एलईडी लाइट इंडिकेशन देखने को मिलते हैं एंड साइड में आप सबको टच कंट्रोल देखने को मिलते हैं। तो हमने सिंपल दोनों ईयरबड्स के ऊपर टच एंड होल्ड करके रखेंगे फाइव सेकंड के लिए। तो यहाँ पे जो एलईडी लाइट है वो रेड कलर का लाइट ब्लिंक करके बंद हो जाएगा दोनों ईयरबड में। तो यहाँ पे मैं दोनों ही ईयरबड्स में टच एंड होल्ड करके रखते हैं फाइव सेकंड के लिए और यहाँ पे आप ध्यान से देखते रहना दोनों ईयरबड्स में रेड लाइट ब्लिंक करके बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो रेड लाइट है ब्लिंक करके बंद हो गया। अब आपको करना है क्या, सिंपल अपने दोनों ईयरबड को वापस इसके चार्जिंग केस में रख देना है। तो यहाँ पे मैं इसके चार्जिंग केस को वापस ले आता हूँ और ये सारी चीज़ें आप सबके सामने मैं लाइव करूँगा। तो सेम भी आपने भी सेम करना तो आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अब हम इन दोनों ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में रख देते हैं और चार्जिंग केस में रखने के बाद अब आपको करना है क्या, सिंपल वापस से इसके चार्जिंग केस को हमने बंद कर देना है। और चार्जिंग केस को बंद करने के बाद अब हमने एक से दो सेकंड वेट करना है और उसके बाद हम इस चार्जिंग केस को ओपन कर देंगे। तो अब हम इसके चार्जिंग केस को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही हम इसके चार्जिंग केस को ओपन करेंगे ठीक वैसे ही हमारा truke BTG Alpha earbud का वन साइड नॉट वर्किंग का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और अब, अब आपका जो ईयरबड है वो ऑटोमेटिक ऑन होकर पेयरिंग मोड पे आ चुका है। अब आप इसे अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट करके चेक कर सकते हो, इसका जो भी प्रॉब्लम था वो सब सॉल्व हो चुका हुआ। तो गाइज इस तरीके से आप सब truke BTG Alpha earbuds का वन साइड नॉट वर्किंग के प्रॉब्लम को ईजिली तरीके से सॉल्व कर सकते हो। और अगर आप सबको इस ईयरबड से रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई जरूर करूँगा। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना।